हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ganeshayyy world में। दोस्तों, आज की वीडियो में क्लास 11th chemistry में यूनिट सेवन में हम एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे, जो है हमारा आयनन की मात्रा। आयनन की मात्रा क्या है, इस आयनन की मात्रा को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, मीन्स कब ये आयनन की मात्रा बढ़ती है और ये कब आयनन की मात्रा घटती है, इसको आज की वीडियो में हम समझेंगे, है ना। तो दोस्तों, इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर 11th और 12th chemistry की पूरी तैयारी कराई जा रही है, दिन प्रतिदिन आपको वीडियो प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है। तो आइए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि ये आयनन की ऊष्मा क्या है। तो सबसे पहले तो हम इसका एक क्वेश्चन देख लेंगे कि इसका क्वेश्चन आता कैसे है, है ना। तो सबसे पहले थोड़ा सा करेक्शन कीजिए दोस्तों, यहाँ पर जो राह दिख रहा है उसको ना कीजिए, ठीक है। हाँ, तो क्वेश्चन इसका आता है, आयनन की मात्रा से आप क्या समझते हो, इसको प्रभावित करने वाले कारक बताइए कि इसको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझ लेंगे कि जो आयनन की मात्रा होती है ये क्या होती है, ठीक है। तो समझिएगा, है ना। तो आप दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा, अक्सर आपने समझा होगा कि जैसे मान लिया हमने यहाँ पर हमने एक केजी नमक ले लिया, मतलब एक केजी हमने ले लिया NaCl ले लिया, है ना। तो हमने एक के जी ए जी एन एक के जी एन ए सी एल ले लिया। तो यदि हम इस एक के जी एन ए सी एल को सौ एम एल, क्या सौ एम एल जल में घोलेंगे, सौ एम एल जल में घोलेंगे, तो हमें पता है जो एन ए सी एल है वो एन ए प्लस में और सी एल माइनस में टूट जाएगा। ये तो आप जानते ही हो, है ना। किसी, क्योंकि हमें पता है किसी भी पदार्थ को यदि जल में घोला जाता है तो उसको आयनों में विभक्त हो जाता है, है ना। अगर उसमें आयन है तो वो आयनों में विभक्त हो जाता है, ठीक है। तो सीधी सी बात यह है दोस्तों, किसी पदार्थ का अपने जो आयनों में विभक्त होना है, ये आयनों में विभक्त होता है, इसको बोलते हैं हम आयनन, है ना। क्या बोलते हैं? आयनन। तो किसी पदार्थ का अपने आयनों में विभक्त होना आयनन कहलाता है। अब ये आयनन तो समझ गए आप, है ना, लेकिन हमें समझना है आयनन की मात्रा, कि ये आयनन की मात्रा क्या है, है ना। तो समझिए, तो मान लिया दोस्तों इसमें हमने जो एक केजी हमने क्या लिया है, नमक लिया है, इस एक केजी नमक को हमने 100 एम एल जल में घोला। तो ये तो जाहिर सी बात है, हमें पता है कि एक किलो नमक 100 एम एल जल में पूरा नहीं घुलेगा, है ना, पूरा नहीं घुलेगा। तो मान लिया हमने एक केजी नमक जो 100 एम एल जल है इसमें केवल 600 ग्राम घुला है। कितना घुला है? 600 ग्राम घुला है और 400 ग्राम इसकी मात्रा बच गई शेष, है ना, क्योंकि एक किलो में कितने ग्राम होते हैं? 1000 ग्राम होते हैं। तो 600 ग्राम घुल गया और 400 ग्राम इसकी मात्रा बच गई शेष, है ना। तो किसी पदार्थ का जितना भाग घुलता है या वियोजित होता है, क्या बोला मैंने? किसी पदार्थ का जितना भाग घुलता है या वियोजित होता है उस मात्रा को ही हम बोलते हैं आयनन की मात्रा। क्या बोलते हैं? आयनन की मात्रा। और इसे ही हम बोलते हैं वियोजन की मात्रा। समझ गए होगे आप, है ना। अब इसकी परिभाषा को आप देख लो, है ना। सबसे पहले आयनन, जो आयनन है ये आयनन क्या होता है इसकी परिभाषा, ठीक है। तो किसी यौगिक का अपने आयनों में विभक्त होना क्या कहलाता है? आयनन कहलाता है, ठीक है। आगे, किसी पदार्थ का वह भाग या फिर अंश जो आयनों में वियोजित होता है, मतलब आयनों में टूटता है, उस भाग या जो अंश होता है उसे ही हम बोलते हैं आयनन की मात्रा, ठीक है। जैसे 100 ग्राम की साबुन है, 100 ग्राम के साबुन में 50 ग्राम साबुन घुल गई और 50 ग्राम बची है, तो 50 ग्राम जो साबुन घुल गई है वो आपकी कौन सी मात्रा होगी? वियोजन की मात्रा होगी, है ना। तो कोई पदार्थ जितना घुलेगा वही उसकी वियोजन की मात्रा होगी, ठीक है। अब वियोजन की मात्रा को निकालते क्या है, कैसे है? तो दोस्तों जो वियोजन की मात्रा है इसका फॉर्मूला है वियोजन की मात्रा बराबर वियोजित हुए भाग के मोलों की संख्या और, अ, टोटल जो आपका जो अणु होता है, जो आपका टोटल भाग होता है, अ, या फिर हम ऐसा कहें लिए गए अणुओं के मोलों की संख्या, है ना। जैसे मान के चलो जैसे 100 ग्राम की साबुन है, है ना, तो टोटल वाला हम लेंगे नीचे और जितना भाग घुला है उसको हम लेंगे ऊपर, है ना। तो उनकी मोलों की संख्या यदि आपको दी है, जैसे जो कोई भी पदार्थ है उसके मोलों की संख्या दी है, तो जितना पदार्थ घुला है उसके मोलों की संख्या और जो टोटल पदार्थ है उसके मोलों की संख्या का हम अनुपात कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा वियोजन की मात्रा, है ना। तो I hope दोस्तों कि ये वियोजन की मात्रा आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। वियोजन की मात्रा क्या है, एक हिसाब से हम डायरेक्टली कहें तो किसी पदार्थ का घुलना ही कहलाता है वियोजन की मात्रा या फिर आयनन की मात्रा, है ना। अब दोस्तों हम इस आयनन की मात्रा या वियोजन की मात्रा को प्रभावित करने वाले कारकों को समझेंगे कि कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, है ना। तो सबसे पहले ये प्रभावित करने वाले कारक होते क्या हैं, इस चीज़ को भी तो जानना जरूरी है।
कि नहीं है, बिल्कुल जानना जरूरी है, ठीक है। तो देखो प्रभावित करने वाले का कारक का जो मतलब है वो इतना सा होता है कि ये कब ये बढ़ता है और कब ये घटता है, ये चीज़ हमें प्रभावित करने वाले कारक बताते हैं, ठीक है। तो देखो प्रभावित करने वाले कारकों में पहला कारक है तनुकरण, है ना। अब ये तनुकरण क्या होता है ये चीज़ हमें नहीं पता, है ना। तनुकरण का मतलब दोस्तों होता है पतला करना, पतला करना, ठीक है। जैसे मान के चलो एक किलो शक्कर में एक लीटर हमने जल मिला दिया तो अभी ये गाढ़ा होगा। यदि हम इसमें दो लीटर जल मिला दें, फिर तीन मिला दें, फिर चार मिला दें, फिर पाँच मिला दें, है ना, तो उसको हम क्या कर रहे हैं, पतला कर रहे हैं ना। तो किसी भी पदार्थ को पतला करना ही तनुकरण कहलाता है, ठीक है। तो आप अंग तो इसको प्रभावित करने वाले कारक में तनुकरण का क्या महत्व है, जब तनुकरण कराएंगे तो बढ़ेगा या घटेगा वो समझो, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, तनुकरण करने से जो आयनन की मात्रा है उसमें वृद्धि होती है, मतलब आयनन है ना वो बढ़ता है। सिंपल सी बात है यार वो तो। जैसे मान के चलो एक केजी नमक में हमने सौ एम एल, सौ एम एल जल मिला दिया है ना, तो ये कम घुला है। अब यदि इसमें ज़्यादा मतलब जल मिलाएंगे तो ये ज़्यादा ही घुलेगा, ज़्यादा ही आयनन होगा इसका, ज़्यादा ही आयनों में टूटेगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो तनुकरण करने से आयनों की मात्रा में क्या होगी, वृद्धि होगी, है ना, क्योंकि तनुकरण करने पर जल के अणुओं की संख्या में वृद्धि होती है ना, क्योंकि तनुकरण करेंगे मतलब पतला करेंगे तो उसमें जल मिलाएंगे, और जल मिलाएंगे तो वो अच्छे से घुल जाएगा, अच्छे से उसका वियोजन हो जाएगा, समझ गए ना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ताप। क्या है, ताप, है ना। देखो आपको सिंपल सा पता है मेरे भाई कि जैसे मान के चलो ये कोई पात्र है, इस पात्र में कोई पदार्थ या जल भरा हुआ है, ठीक है। अब जल भरा हुआ है, इसको हम गर्म कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं तो हमें क्या है पता है कि इसके जो अणु होते हैं, इनके अणु जो होते हैं वो गति अवस्था में आ जाते हैं, और गति अवस्था में आ जाते हैं तो इनके बंध जो बीच का जो बंध होता है वो टूटता है। मतलब जो जल हैं, जल के अणुओं का जो बंध है बीच में जो जुड़े हैं एक दूसरे से अणु, वो टूटते हैं और टूटते हैं और उनके अणु आ जाते हैं गति अवस्था में, गति अवस्था में, है ना। तो सीधी सी बात हम ये कह सकते हैं कि जो ताप है, ताप बढ़ाने पर आयनन की मात्रा में क्या होगी, वृद्धि होगी। क्यों होगी? क्योंकि ताप बढ़ाने से क्या होता है, आयनों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, और गतिज ऊर्जा जब बढ़ जाएगी तो आयन टूटेंगे, ज़्यादा उनका वियोजन होगा, और ज़्यादा उनका वियोजन होगा तो आयनन की मात्रा क्या होगी, ज़्यादा ही होगी, क्योंकि जितना ज़्यादा वियोजन होगा उतनी ज़्यादा आयनन की मात्रा होगी। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है दोस्तों हमारी विद्युत अपघट्य की प्रकृति। हाँ, ये डिपेंड करता है विद्युत अपघट्य की प्रकृति पे भी, है ना। कुछ पदार्थ ऐसे हैं जो पूरे घुल जाते हैं, जैसे जो नमक हुआ, अब हमें पता है जो नमक है NaCl, उसको जल में घोल दो तो ये पूरा घुल जाता है, इसका वियोजन पूर्ण रूप से हो जाता है, है ना। अब लेकिन यदि हम इस जल में साबुन को डाल दें, किसको डाल दें, साबुन को डाल दें, तो क्या साबुन पूरा घुलेगा?
नहीं घुलेगा। साबुन पूरा नहीं घुलेगा, जितना उसे घुलना है घुल जाएगा और बाकी जो शेष मात्रा है वो नहीं घुलेगी, है ना। तो लेकिन साबुन जो ऐसा पदार्थ है जो पूर्णतः वियोजित नहीं होता, और NaCl और शक्कर ऐसे पदार्थ हैं जो पूर्णतः वियोजित हो जाते हैं, पूर्णतः घुल जाते हैं, है ना। तो ऐसे पदार्थ जो पूर्णतः घुल जाते हैं उन्हें बोलते हैं प्रबल विद्युत अपघट्ट। ऐसे पदार्थ जिनका पूर्णतः आयनन हो जाता है या पूर्णतः घुल जाते हैं उन्हें बोलते हैं प्रबल विद्युत अपघट, और जो पूर्णतः नहीं घुलते उन्हें बोलते हैं दुर्बल विद्युत अपघट, है ना। अब जो पूर्णतः घुल जाएंगे, पूर्णतः इसका आयनन हो जाएगा तो आयनन की मात्रा अधिक होगी, और पूर्णतः नहीं घुलेंगे, आयनन इनका कम होगा तो आयनन की मात्रा क्या होगी, कम होगी, होगी कि नहीं, है ना। तो विद्युत अपघट के बारे में बात करें तो जो प्रबल विद्युत अपघट होते हैं इनका आयनन अधिक होता है, है ना। एवं जो दुर्बल विद्युत अपघट्ट होते हैं, इन दुर्बल विद्युत अपघट्ट का जो आयनन होता है ना मेरे, मेरे भाई, वो बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, क्योंकि वो खुद ही खुलते नहीं है, खुद ही पूरे नहीं घुलते तो आयनन कहाँ से होगा, घुलेंगे, जब घुल नहीं रहे तो वियोजन की मात्रा कहाँ से आएगी, समझ गए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा विलायक की प्रकृति। विलायक की प्रकृति। आप दोस्तों एक चीज आपको पता है कि जो जल है, जो जल होता है वो एक सार्वत्रिक विलायक है। क्या है? सार्वत्रिक विलायक है, मतलब जल जो है अपने अंदर सबको घोल सकता है, जल अपने अंदर सबको <coughs> घोल सकता है, तो जल क्या है? सार्वत्रिक विलायक है ना। और विलायक क्या होता है? देखो आपको पता है जो विलयन है वो दो प्रकार से बना होता है, एक होता है उसमें विलेय और दूसरा क्या होता है उसमें विलायक, उसमें दूसरा क्या होता है विलायक। तो जिस पदार्थ की मात्रा कम होती है उसे विलेय और जिस पदार्थ की मात्रा होती है अधिक उसे बोलते हैं विलायक, है ना। तो दोस्तों क्या है शुद्ध विलायक, जैसे जल हुआ, शुद्ध विलायक जैसे जल हुआ तो उसमें आयनन की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। और यदि अन्य विलायक जैसे दूध हुआ, एल्कोहल हुआ, ईथर हुआ, ये विलायक हैं तो आयनन की मात्रा क्या होगी, कम होगी, क्योंकि कोई भी पदार्थ जल में सबसे अच्छे से घुल जाता है और अन्य पदार्थों में इतना अच्छे से नहीं घुलता, है ना। तो याद रखना शुद्ध विलायक जल है तो आयनन की मात्रा अधिक है और दूसरे विलायक हैं तो आयनन की मात्रा क्या होगी, कम होगी। तो I hope दोस्तों कि ये सब पूरा सब समझ में आ गया होगा, है ना। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को अच्छा लगा है, वीडियो में मज़ा आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। अगली वीडियो में हम फिर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए thank you very much.